3.2 क्वेश्चन 10 करेंगे। Express each of the following numbers as the sum of three odd primes. Three odd primes, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ओड प्राइम्स, प्राइम नंबर्स आपको पहले ही पता है। ओड आपने देखा था कि 2 is the only even prime number, तो 2 को छोड़ के बाकी जितने भी प्राइम नंबर्स हैं वो सारे ही ओड हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं 21 को, और सम का मतलब क्या है पर कि तीन नंबर्स को ऐड करने के बाद हमारे पास रिजल्ट जो है वो 21 आना चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं हम। मान लीजिए हमारे पास फर्स्ट प्राइम नंबर है 21 के लिए 3। अब 3 में हम क्या प्लस करें कि 21 मिल जाए हमें, तो 21 में से हम 3 माइनस करके देखते हैं तो हमारे पास आएगा 18। अब 18 जो है वो हमारा प्राइम नंबर नहीं है, तो हम 18 को दोबारा से प्राइम नंबर्स में चेक करेंगे, सम ऑफ प्राइम नंबर्स में। तो 3 के बाद हमारे पास जो नेक्स्ट प्राइम नंबर है वो है 5। तो 18 में से 5 आप माइनस करके देखेंगे तो हमारे पास बचा 13। तो it means 18 की जगह हम लिख सकते हैं 5 प्लस 13, और दोनों ही प्राइम नंबर्स हैं और ओड भी हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं कि 21 को जब आपको एक्सप्रेस करना है 3 ओड प्राइम नंबर्स में, तो आप उसको 3 प्लस 5 प्लस 13 लिख सकते हैं। नेक्स्ट बी पार्ट हमारे पास 31। अब 31 के लिए भी ऐसे ही स्टार्ट करते हैं। सबसे स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर हमारे पास क्या था, 3। 3 में क्या प्लस करें कि हमारे पास 31 हो जाए, तो 3 में 3 31 में से माइनस करके देखेंगे तो 28। अब 28 भी हमारे पास यहाँ पर प्राइम नंबर नहीं है, तो 28 को हमें आगे देखना पड़ेगा कि 28 को हम क्या लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट हमारा प्राइम नंबर है 5। 28 में से आप 5 माइनस करेंगे तो हमारे पास नंबर आ जाएगा 23। It means 28 की जगह हम क्या लिख सकते हैं, 5 प्लस 23, और ये दोनों ही प्राइम नंबर्स हैं और ओड भी है, तो it means हम 31 को लिख सकते हैं 3 प्लस 5 प्लस 23। नेक्स्ट सी पार्ट हमारे पास 53। आपको कहीं कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आप सबसे पहले सबसे छोटा जो प्राइम नंबर हमारे पास उसको चेक करेंगे। हमने 3 लिया, अब 53 में से आपने 3 माइनस किया तो हमारे पास बचा 50। इट मीन्स 50 और 3 प्लस करेंगे तो हमारे पास बन जाएगा 53। लेकिन 53 भी हमारे पास जो है वो प्राइम नंबर नहीं है। तो नेक्स्ट आप चेक करेंगे 53 को हम कैसे लिख सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास 3 के बाद प्राइम नंबर है 5। 5 में 45 प्लस करेंगे तो 50 बन जाएगा। लेकिन अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 45 भी प्राइम नंबर नहीं है, तो इट मीन्स हमें 45 को भी फर्दर देखना पड़ेगा कि हम क्या ले सकते हैं। तो 45 को हम ले सकते हैं, देखो 5 और 45 का पेयर हम नहीं ले सकते। तो नेक्स्ट 5 के बाद जो हमारा प्राइम नंबर होता है वो होता है 7।
अब सेवन को फिफ्टी बनाने के लिए हम क्या ऐड करेंगे इसमें? फोर्टी थ्री अब देखो फोर्टी थ्री और सेवन दोनों ही प्राइम नंबर्स है और फिफ्टी इसके इक्वल हो रहा है ऐड करने के बाद। It means हम फिफ्टी थ्री को लिख सकते हैं as the sum of prime numbers में three plus seven plus forty three. Next हमारे पास पार्ट डी। पार्ट डी में हमारे पास नंबर है सिक्सटी वन। सिक्सटी वन को भी ऐसे ही स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट नंबर हमारे पास क्या है? थ्री। सिक्सटी वन बनाने के लिए आप सिक्सटी वन में से थ्री माइनस करेंगे तो हमें क्या चाहिए? फिफ्टी एट। अब फिफ्टी एट हमारे पास प्राइम नंबर नहीं है तो हमें इसको दोबारा से देखना पड़ेगा कि इसमें हम क्या ऐड कर सकते हैं। तो फिफ्टी एट को हम लिख सकते हैं। नेक्स्ट थ्री के बाद हमारे पास नंबर होता है प्राइम फाइव। फिफ्टी एट में से आप फाइव माइनस करेंगे तो हमारे पास बचा है फिफ्टी थ्री। तो it means दोनों ही प्राइम नंबर है और दोनों ही हमारे पास ओड है। तो सिक्सटी वन को हम लिख सकते हैं three plus five plus fifty three. ये तो सिर्फ ऑप्शंस है कि इन नंबर्स को आप थ्री और प्राइम नंबर्स में कैसे लिख सकते हैं। आपको अपने प्राइम नंबर्स पता है तो आप उनमें से कोई भी थ्री प्राइम नंबर सिलेक्ट कर सकते हैं जिनका टोटल आपको twenty one, thirty one, fifty three या सिक्सटी थ्री जो भी आपको चाहिए वो आप अपनी मर्जी से भी वहां पर पेयर सिलेक्ट कर सकते हैं। ये सिर्फ एक ऑप्शन है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज लाइक करना ना भूलिए।